जय हिंद। Abhyas online class की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो सेक्शन में दोस्तों मैं फिर से लेकर के आया हूं mandi nirikshak exam को लेकर के CG MCQ का पार्ट नंबर इकतीस। अगर आप अन्य पार्ट नहीं देखे हो तो प्लेलिस्ट में जा करके चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो। अगर आप कोई भी कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, CG Vyapam, C G P S C, C G police भर्ती, तो उसमें दोस्तों सीजी से रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न जो है पूछे जाते हैं, उन्हीं का प्रश्न एमसीक्यू के माध्यम से इसमें सॉल्व करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा और आपका जो है कितना क्वेश्चन जो है राइट हुआ है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मेरे साथ भी आप अपना आंसर जरूर देते जाइएगा। चलिए देखते हैं प्रश्न, सुमेलित कीजिए। एक तरफ है जिला और दूसरा तरफ है जिला मुख्यालय, ठीक है। आ, तो एक तरफ देख लेते हैं जिला कौन सा है, बस्तर है, सरगुजा है, कोरिया है और कबीरधाम है। तो दोस्तों यहाँ पास देख लेते हैं बस्तर संभाग का जो जिला मुख्यालय क्या है तो वो है जगदलपुर है। तो अब यहाँ पास तीसरा नंबर देखने को मिल रहा है। सरगुजा का जो जिला मुख्यालय है वो है दोस्तों अंबिकापुर। कोरिया का है दोस्तों यहाँ पर ये मनेन्द्रगढ़ है, इसको सुधार लीजिए आप, जो है इसको बैकुंठपुर कर लीजिए, ठीक है। तो ये बैकुंठपुर, तो ये कोरिया का क्या हो जाएगा, बैकुंठपुर हो जाएगा। और कबीरधाम, कबीरधाम का जो है दोस्तों कवर्धा हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से अगर हम लोग को क्रम अगर हम लोग देखें तो आपको देखने को मिलेगा बस्तर, जगदलपुर मतलब तीन हो जाएगा, सरगुजा अंबिकापुर मतलब एक हो जाएगा। उसके बाद क्या हो जाएगा, कोरिया का जो है मनेन्द्रगढ़ मतलब बैकुंठपुर, तो ये हो जाएगा चार हो जाएगा। और कबीरधाम का कवर्धा मतलब ये हो जाएगा तीन, मतलब तीन एक चार तीन क्या हो जाएगा इसके लिए, सॉरी दो हो जाएगा ना, कवर्धा दो, तो ये क्या हो जाएगा, आ, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि दोस्तों ऐसे चीज़ें होती है जिनका जिला और जिला मुख्यालय एक दूसरे से एक बिल्कुल भी मैच नहीं करते हैं, तो आप इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ठीक है। जैसे क्या हो गया, बस्तर, बस्तर का है जगदलपुर है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। रायपुर के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम का निर्माण किस कंपनी द्वारा किया गया है? तो दोस्तों आपको पता होगा परसदा में स्थित रायपुर का अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम, जिसको शहीद वीर नारायण सिंह स्टेडियम के नाम से जाना जाता है, यह कौन सी कंपनी के द्वारा निर्मित की गई है? तो दोस्तों सिंघानिया बिल्डकॉम के द्वारा निर्मित किया गया है, मित्तल कंस्ट्रक्शन या फिर विमल कंस्ट्रक्शन या फिर नागार्जुन कंस्ट्रक्शन। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, तो इसको पूछ सकता है। तो ये है दोस्तों नागार्जुन कंस्ट्रक्शन के द्वारा जो है ये निर्माण किया गया है। तो ऑप्शन नंबर द क्या हो जाएगा इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रयाग प्रशस्ति के अनुसार जो है दोस्तों समुद्रगुप्त ने दक्षिणा पथ में निम्नलिखित राज्यों में से जीता था, मतलब जो नीचे के दक्षिण पथ में जब उनका विजय अभियान चला था तो दक्षिण में राजाओं को जीता था, राज्यों को जीता था। उसमें से छत्तीसगढ़ के दो जो राज्य है, क्षेत्र हैं, वो कौन-कौन से हैं, तो हमको बताना है कोसल, कुराट, महाकांतर या फिर और जो है पिटपुर। तो दोस्तों आपको पता होगा प्रयाग प्रशस्ति किनके द्वारा लिखा गया है, हरिषेण के द्वारा लिखा गया है। और जो किनके दरबारी कवि थे तो वो है दोस्तों समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे। जिस तरीके से भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि नेपोलियन जिस तरीके से विश्व विजय का सपना देखा था उसी तरीके से समुद्रगुप्त भी विश्व विजय का सपना देखा था। तो उसमें दोस्तों उसने उत्तर में भी दक्षिण में भी उन्होंने क्या किया था, अपना विस्तार किया था। तो दोनों का अलग अलग नाम है। तो दोस्तों जो ऊपर में विस्तार किया था ना उत्तर में, तो उसका जो है अलग नाम है, दक्षिण में किया था तो दक्षिण पथेश्वर नाम उनका नाम रखा गया है। और उसमें से चीज़ है दोस्तों कि जो नीचे में दक्षिण में जिनका उन्होंने जब आक्रमण किया था तो वहाँ के राजाओं को हराना और उसके राजाओं को उन्हीं के क्षेत्र को वापस करना, कुछ करों के भुगतान करने के पश्चात तो उनका कार्यक्षेत्र उन्हीं को वापस कर दिया जाता था समुद्रगुप्त के द्वारा, ठीक है। तो विजय अभियान दक्षिणापथ में तो दो जगह हुआ था, कौन कौन सा है दोस्तों? तो इसमें जो है आपका कौशल का जो जगह है वो और महाकांतार का जगह है वो। तो कौशल का जो उस समय जो राजा थे छत्तीसगढ़ में वो थे महेंद्र सेन, इनको जो है समुद्रगुप्त द्वारा हराया गया था और फिर से वापस जो है जो है वापस कौशल जो है महेंद्र सेन को दे दिया गया था। उसी तरीके से महाकांतर में जो है वैग्रहराज वैग्रहराज जो है शासन कर रहे थे, तो उन्होंने भी समुद्रगुप्त से हारा और जो है फिर से इन्होंने जो है समुद्रगुप्त के द्वारा महाकांतर को वापस कर दिया गया था, ठीक है। तो यहाँ पर जो है कौशल और महाकांतर क्या हो जाएगा, इसके लिए करेक्ट आंसर जो है हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। रतनपुर के किस कलचुरी राजा के सेनापति जगतपाल देव ने राजिम के राजीव लोचन मंदिर का जो है जीर्णोद्धार किया? तो जीर्णोद्धार का अभिप्राय है दोस्तों उसका जो है फिर से टूट रहा था तो उसको फिर से रिपेयर करवाया है, ठीक है। तो रतनपुर के जो कलचुरी राजा थे कौन थे, उनका हमको नाम बताना है, और उनके जो सेनापति थे, उनके सेनापति कौन थे, जगतपाल देव थे, जिन्होंने राज राजीव में राजीव में जो राजीव लोचन मंदिर है उनका जो है जीर्णोद्धार कराया था। तो सबसे पहले राजीव लोचन मंदिर का निर्माण कौन करवाया है, तो नलवंश के शासक जो बिलासतुंग थे उनके द्वारा छठवीं सातवीं शताब्दी में जो है दोस्तों राजीव लोचन मंदिर का निर्माण कराया गया था। तो उनके जो किनके सेनापति थे, पृथ्वीदेव प्रथम, पृथ्वीदेव द्वितीय, रत्नदेव प्रथम या फिर रत्नदेव द्वितीय। इसके लिए राइट आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, पृथ्वीदेव द्वितीय इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। इन्हीं के जो सेनापति थे जगतपाल देव, इन्हीं के द्वारा जो है राजीव लोचन मंदिर का जीर्णोद्धार कराया है। तो दोस्तों आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइए कि राजीव में कितने मतलब कौन कौन से नदियों का संगम है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। छत्तीसगढ़ में मराठा शासन में परगना का प्रमुख कौन होता था? तो आपको पता होगा दोस्तों जब सूबा शासन के बाद जो है प्रत्यक्ष शासन अप्रत्यक्ष शासन जब चल रहा था उस समय जो है एक पद आया हुआ था, कौन सा पद, परगना का। तो इनका जो प्रमुख होता था कौन होता था, कमाविसदार, पोतदार, बड़कर या फिर ताहुदार। तो राइट आंसर क्या है दोस्तों इसके लिए, कमाविसदार जो है इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। A option is a correct answer, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। छत्तीसगढ़ में अठारह सौ सत्तावन एवं अठारह सौ अंठावन के विद्रोह के संबंध में कौन सा कथन जो है सत्य नहीं है? जो सत्य नहीं है उसको ही हमको बताना है। तो दिया है सोना खान का जमींदार इस विद्रोह का प्रथम शहीद है। तो जमींदार सोना खान का जो है जमींदार प्रथम विद मतलब प्रथम शहीद है, किसकी बात कर रहा है इसमें, शहीद वीर नारायण सिंह की। तो बिल्कुल हाँ वो प्रथम शहीद है। उसी तरीके से बिलाईगढ़, भटगांव, देवरी के जो जमींदार हैं वो विद्रोह में शामिल थे। तो भाई वो तो विद्रोह में शामिल नहीं थे, ये क्या थे, उसके विरोध में थे, ठीक है, विद्रोह नहीं किए थे, वो उसके विरोध में थे कि आप भाई आपने जो है धान को मतलब धान मतलब अनाज को क्यों जो है पूरी तरीके से बंटवा दिया गया है ना। तो उसमें ये जो है मिल करके अंग्रेज़ों के साथ मिल करके शहीद वीर नारायण सिंह जो थे उनको फांसी की सज़ा दिलवाई थी, ठीक है। उसी तरीके से हनुमान सिंह ने तीसरी रेजिमेंट रायपुर में मेंडल जो सिडवेल है उनकी हत्या की थी। ये जो है मंगल पांडे से प्रेरित होकर के ऐसा इन्होंने कदम उठाया था, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी वो मंगल पांडे के जो छावनी है वहीं से स्टार्ट हुआ था, ठीक है। उसी तरीके से विद्रोह के अपराध में सत्रह सिपाहियों को मृत्युदंड हुआ था, जब इन्होंने हनुमान सिंह को, हनुमान सिंह ने क्या किया था, सिडवेल की हत्या की थी तब। तो इन्हीं के जो सत्रह साथी थे उन्हें जो है मृत्युदंड दे दिया गया था, लेकिन हनुमान सिंह क्या हुआ था, वहाँ से फरार हो चुके थे और हनु जो है अंग्रेज उसे नहीं पकड़ पाए थे। तो दोस्तों यहाँ पर जो है पहला कथन सही है, तीसरा कथन सही है, चौथा कथन सही है, और जो हमारा जो दिया है ऑप्शन नंबर बी वो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। यहाँ पास उन्होंने विद्रोह नहीं किया था बल्कि अंग्रेजों का साथ दिया था। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य के किस जिले में उरांव जनजाति निवास करती है? तो भाई यहाँ पास राज्य के किस जिले में उरांव जनजाति सॉरी निवास नहीं करती है ना, तो आप इसको ध्यान दीजिए, निवास नहीं करती है। तो चूंकि दोस्तों उरांव जनजाति सरगुजा, कोरिया, कबीरधाम, जशपुर, तो उरांव जनजाति है आपका सरगुजा जिले में भी निवास करती है, कोरिया जिले में भी निवास करती है और जशपुर जिले में भी निवास करती है। कबीरधाम में कौन सा जनजाति निवास करती है, तो यहाँ पास बैगा जनजाति मुख्य तौर पर निवास करती है। तो आप इसको याद रखिए, यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है कि कौन से जनजाति कहाँ से बिलोंग करते हैं, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य के किस रियासत में भारतीय संघ में विलयीकरण के बाद भी कृषक आंदोलन जो है जारी था? तो कृषक आंदोलन फिर भी जारी था, तो कौन सा ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर कृषक आंदोलन जो है जारी था? तो राजनांदगांव, बस्तर, शक्ति या फिर रायगढ़, ठीक है। तो यहाँ पर ये रायगढ़ हो जाएगा। तो ये रायगढ़ जो है यहाँ पर जो है करेक्ट आंसर इसमें क्या हो जाएगा दोस्तों, शक्ति, ठीक है। तो Sakti option number C is क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। जब कृषक आंदोलन चल रहा था और उस समय जो है शक्ति रियासत जो थी वो पूरी तरीके से मिल भी गया था भारत के संघ में, तो उसके बावजूद भी यहाँ पर जो है कृषक आंदोलन चल रहा था। भाई कृषक आंदोलन चल रहा था मतलब उनकी जो मांगे हैं उनको पूरा नहीं कर रहे थे, ठीक है। तो इस तरीके से वहाँ पर कृषक आंदोलन जो है लगातार चल ही रहा था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में कौन सा सतनामी पंथ का प्रसिद्ध धार्मिक केंद्र है? तो भाई सतनामियों का प्रमुख धार्मिक केंद्र कौन सा है आपको तो पता है, सिंपल सा प्रश्न है, ठीक है। चंदखुरी, चिरमिरी, खरौद या फिर जो है गिरौदपुरी। तो इसके लिए राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों गिरौदपुरी, ऑप्शन नंबर द क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। और गिरौदपुरी जो है कहाँ है दोस्तों, बलौदा बाजार में स्थित है, ठीक है। कहाँ स्थित है, बलौदा बाजार में। तो आप इसको याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में मराठा शासन के अंतर्गत सूबा व्यवस्था में निम्नलिखित सूबेदारों ने शासन किया था। तो भाई उनका जो है हमको क्रम बताना है, तो विट्ठल राव दिनकर, बीका जी गोपाल, महिपत राव या केशव गोविंद, ठीक है। तो इस अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें तो क्रम हमको जमाना है कालक्रम अनुसार। ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों यहाँ पास एक दो तीन चार, तीन एक चार दो, तीन एक दो चार या फिर तीन दो चार दो। ये गलत हो जाएगा ना, क्योंकि दो दो ऑप्शन नहीं आएगा तो ये तो गलत ही हो जाएगा। तो तीन में से ही आपको क्या करना है इसमें बताना है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पॉइंट।
तो अगर हम लोग बात करें तो इसका शासन क्रम के अनुसार तो सबसे पहले दोस्तों जो है महिपत राव जो है इन्होंने क्या किया है, शासन किया है। तो ये क्या हो जाएगा इसके लिए पहला क्रम में क्या हो जाएगा, तीन आ जाएगा। उसके बाद है दोस्तों विट्ठल राव दिनकर आए थे तो इसके बाद एक हो जाएगा। उसके बाद आए थे दोस्तों केशव गोविंद, तो ये चौथा नंबर पर हो जाएगा। और और बीका जी गोपाल जो है इन चारों में से सबसे लास्ट में आए थे, तो ये क्या हो जाएगा दूसरा। तो मतलब तीन एक चार दो क्या हो जाएगा इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो तीन एक चार दो हमको ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है, तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों इतनी सारी जानकारी मैंने इस वीडियो में आपको बताया तो आपके लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल रहा होगा। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके नीचे जरूर बता दीजिएगा, और आपका जो है दस में से कितना क्वेश्चन जो है सही हुआ नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक से ही हमें मोटिवेशन मिल, मिलता है अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है। और जो है प्लेलिस्ट में दोस्तों आप चेकआउट कर लीजिए, मंडी निरीक्षक के और भी बहुत सारे वीडियोस आपके लिए है, मैथ्स है, रिजनिंग है, हिंदी है, और पर्टिकुलर मंडी निरीक्षक के लिए एक पर्टिकुलर प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहाँ से भी आप देख लीजिए। उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, आप उसको चेकआउट जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ, तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।